गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम करेंगे अभ्यास कार्य। हमारा लेसन था विशेषण, जो कि हम पढ़ चुके हैं। नहीं, हमारा लेसन विशेषण था जो हमारा कंप्लीट हो चुका है। आज हम उनके प्रश्न उत्तर करेंगे, जो कि इस प्रकार है। पहला क्वेश्चन है हमारा, उचित विशेषणों से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यानी कुछ विशेषण शब्द दिए हुए हैं, कोई वाक्य है उसके सामने विशेषण शब्द दिए हुए हैं, उनसे छांट कर हमें खाली जगह पर भरना है। पहला हमारा कै नंबर है, तितली होती है। तो बच्चों तितली कैसी होती है? सामने हमारे कुछ विशेषण शब्द दिए हुए हैं, उनमें से हमें देखना है कि तितली कैसी होती है। पहला है पीली, दूसरा हरी, तीसरा रंग बिरंगी। तो तितली बच्चों कैसी होती है? रंग बिरंगी। जो कि मैंने यहाँ पर राइट का निशान लगा रखा है, वो यहाँ पर आपको खाली स्थान के अंदर भरना है। यानी जो खाली जगह पड़ी है यहाँ, यहाँ आपको रंग बिरंगी भरना है। अगला क्वेश्चन है हमारा ख नंबर क्वेश्चन, इस बाल्टी में पानी है। आगे ऑप्शन दिए हुए हैं ढेर, थोड़ा, तीन। तो इस बाल्टी में पानी कितना है? थोड़ा पानी। कितना है? थोड़ा। तो ये थोड़े वाला हमें थोड़ा जो लिखा हुआ है वो हमें इस खाली जगह में लिखना है। अगला है हमारा, मुझे टमाटर दे दो, मुझे टमाटर दे दो। तो सामने ऑप्शन दिए हुए हैं दो ग्राम, दो किलो। तो इसमें से कौन सा आएगा बच्चों? दो किलो, क्योंकि टमाटर किसमें का यानी किलो में होते हैं। तो हम क्या बोलेंगे? मुझे दो किलो टमाटर दे दो। तो ये दो किलो जो ऑप्शन है हमारा, ये कहाँ आएगा? इस खाली जगह के अंदर आएगा, जो कि आपको भरना है। अगला हमारा घ नंबर क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप एक राजपूत थे। आगे ऑप्शन है ऊंचा और दूसरा ऑप्शन है हमारा वीर। तो यहाँ पर क्या आएगा खाली जगह में? वीर। खाली जगह में क्या आएगा? वीर। तो ये जो वीर लिखा हुआ है यहाँ, ये आपको इस खाली जगह में लिखना है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं बच्चों, टू नंबर क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यानी यहाँ पर प्रश्न लिखे हुए हैं, उनके आंसर लिखने हैं, जो कि मैंने यहाँ पर आपको लिखकर दिखा रखा है। पहला क्वेश्चन हमारा है, विशेषण किसे कहते हैं? पहला क्वेश्चन हमारा है, विशेषण किसे कहते हैं? तो यहाँ पर हमें विशेषण की डेफिनेशन लिखनी है। जो विशेषण शब्द संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताता है। जो शब्द संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, उन्हें विशेषण कहते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा ख नंबर क्वेश्चन है, विशेषण के कितने भेद होते हैं, नाम बताइए। तो बच्चों, हम पढ़ चुके हैं विशेषण के कितने भेद होते हैं? चार भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं? चार। नंबर एक, गुणवाचक विशेषण। नंबर दो, संख्यावाचक विशेषण। नंबर तीन, परिमाणवाचक विशेषण। और नंबर चार, सार्वनामिक विशेषण। गुण में विशेषता बताई जाती है, संख्या में उसकी काउंटिंग बताई जाती है और परिमाणवाचक में उसका नापतोल बताया जाता है और सार्वनामिक में सार्वनामिक शब्द आते हैं। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, ग नंबर क्वेश्चन है, विशेष्य किसे कहते हैं? विशेषण अलग होता है और विशेष्य अलग होता है, जो कि मैंने आपको अच्छे से पढ़ाया था। विशेष्य और विशेषण में अंतर भी बताया था कि विशेष्य क्या होते हैं और विशेषण क्या होते हैं। तो बच्चों, विशेष्य किसे कहते हैं? इसका आंसर है जिसकी विशेषता बता, यानी विशेषण जिसकी विशेषता बताते हैं, यानी विशेषण किसकी विशेषता बताते हैं, या तो संज्ञा की बताते हैं या सर्वनाम की बताते हैं। तो वो संज्ञा और सर्वनाम ही क्या होते हैं? विशेष्य। जैसे मैंने यहाँ पर आपको उदाहरण देकर समझा रखा है, झील में सुंदर नावें तैर रही हैं, झील में सुंदर नावें तैर रही हैं। तो बच्चों, सुंदर क्या है? सुंदर नावें तैर रही है, नाव की विशेषता बताई गई है यहाँ पर कि नाव कैसी है? सुंदर है नावें, नावें कैसी है? सुंदर है। तो सुंदर यहाँ पर क्या होगा हमारा? विशेषण। सुंदर क्या होगा? विशेषण। और सुंदर किसके बारे में बोला गया है, यानी सुंदर किसकी विशेषता बताई जा रही है? नाव की विशेषता बताई जा रही है। किसकी बताई जा रही है? नाव की। तो नाव हमारा क्या हो गया? विशेष्य। सुंदर हुआ विशेषण और नाव हुआ विशेष्य। अगला क्वेश्चन है बच्चों, घ नंबर क्वेश्चन है हमारा, संख्यावाचक विशेषण किसे कहते हैं? यानी विशेषण के चार भेद बताए थे, गुणवाचक, संख्यावाचक, परिमाणवाचक और सार्वनामिक। तो यहाँ पर संख्यावाचक विशेषण किसे कहते हैं, यह कितने प्रकार के होते हैं? तो बच्चों, जो यहाँ पर सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन देखते हैं। जो विशेषण जो विशेषण संज्ञा या सर्वनाम की संख्या या गिनती का बोध कराते हैं, उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। क्या होता है संख्यावाचक में? संख्या या गिनती, यानी काउंटिंग करते हैं ना तो उसका बोध कर, जो विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम की संख्या या गिनती का बोध कराते हैं, उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। ये कितने प्रकार के होते हैं बच्चों? दो प्रकार के होते हैं, निश्चित संख्यावाचक विशेषण और अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। निश्चित संख्यावाचक विशेषण में वो चीज़ें निश्चित होती हैं, जैसे काउंटिंग होती है वो निश्चित होती है, एक दो तीन चार ऐसे निश्चित होती है। और अनिश्चित में क्या होता है, कुछ यानी अंदाज़ा बताया जाता है, कम थोड़ा ऐसे अंदाज़ा बताया जाता है, उसमें काउंटिंग नहीं होती है। इस प्रकार बच्चों हमारे विशेषण वाला जो लेसन था उसके क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो चुके हैं। ये क्वेश्चन आंसर आपको अपनी फेयर नोटबुक में करना है, यानी क्या है ये आपका एच डब्ल्यू, क्या है आपका एच डब्ल्यू, जो कि आपको अपनी फेयर नोटबुक में करना है और आपको याद भी करना है। क्या करना है? याद भी करना है। धन्यवाद।